दोस्तों आज में आप लोगों को बटेर पंची के बारे में कुछ रोचक जनकारिया दूँगा तो चलिए शुरू करते हैं बटेर पंची एशिया अमेरिका, अफरीका और यूरोप में पाय जाते हैं भारत देश में भी बटेर बहुत अधिक मात्रा में पाय जाते हैं बटेर के कुछ परजाती प्रवासी होती है और एक जगें से दूसरी जगें मौसम के अनुसार आती जाती रहती है बटेर की करीब 32 परजातियां पूरी दुनिया में मिलती हैं बटेर एक छोटे आकार का पंची है, इन परजातियों में रंग और आकार में भिन्नता होती है, इनके पंख प्रजात के मुताबिक भूरे सफेद और काले रंग के होती है, इस पंची के लंबाई 5-8 हिंच के करीब है, बटेर का वजन करीब 70 ग्राम से 140 ग्राम तक होता है, ये पंची अधिकतर जमीन पर ही रहते हैं, बटेर पंची रात और दिन दोनों समय सक्क्री होते हैं, ये कभी भी भूजन की तलाश में निकल पड़ते हैं, वैसे ये दिन या रात में कब सक्क्री होंगे, क्या है इनकी प्रजाति पर निर्भर करता है, ये पंची स्तरवा ये मैदानों में जाडियों के पास खेतों में भी मिलते हैं, बटेर अपना घोसला भी जमीन पर जाडियों में बनाता है, ये पंची जुंड में रहते हैं, कुछ पंची अकेले में भी रहते हैं, मादा बटेर एक बार में करीब और सतन 6-8 अंडे देती हैं, इनके अंडों क का रंग सफेद होता है जिस पर काले या भूरे रंग के चकते होते हैं बटेर के शिकारी जानवरों में लोमणी बिल्ली कुता चील उल्लू इत्यादी जानवर होते हैं कुछ जानवर उनके अंडों का शिकार करते हैं तो कुछ जानवर बटेर के मांस के लिए इनका शिकार क करते हैं कई प्रजातियां तो शिकार के कारड विलुप्त हो चुकी हैं आजकल बटेर का पालन भी किया जाता है ये पंची आपस में उची आवाज भी बात करते हैं इनकी आवाज आसानी से सुने जा सकती हैं बटेर पंची का आउसतन जीवन काल करीब 4-5 सालों का होता है त तो इसी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद